नमस्कार दोस्तों I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के बारे में और आज आप सभी के लिए बहुत सारे लिटरली बहुत सारे खुशखबरी और बहुत सारे एक्साइटिंग अपडेट्स आ चुके हैं। और जितना आप सभी ने pi network के बारे में सोचा था, pi network उससे कहीं ज़्यादा आगे निकल चुका है, क्योंकि अब फाइनली pi network Binance के साथ लिस्टेड होने जा रहा है। हाँ दोस्तों, आप सभी ने सही सुना, उसके जो फाउंडर हैं वो अब pi के साथ मिलके काम करने जा रहे हैं। और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स है जो आज की इस वाली वीडियो के अंदर आप जानने वाले हो। pi network अपने बहुत सारे इवेंट्स कंडक्ट कराने जा रहा है इस महीने, अप्रैल के महीने और आने वाले महीनों के अंदर भी, जहां पे pi network ने लाखों करोड़ों रुपए इन्वेस्ट कर दिया है। और pi network का अब जो एडवर्टाइजमेंट हो रहा है बहुत ही अपर लेवल पे हो रहा है, जो कि आज की इस वाली वीडियो के अंदर मैं आप सभी को दिखाने वाला हूं। और इंडिया से बहुत इंफॉर्मेटिव अपडेट आ चुका है पाई चैन मॉल को लेके। लोग यहाँ पे एंड्रॉयड टीवी, एलसीडी और भी बहुत सारे प्रोडक्ट को बुक कर रहे हैं। और आप सभी को आज के वीडियो के अंदर सारी जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं इन सभी के प्रूफ देखने को मिलेंगे। और केवाईसी को लेके बहुत सारे पायनियर्स को अभी प्रॉब्लम्स हो रही है और ये कॉम्प्लेक्सिटी को लेके pi network ने आप सभी के लिए सोल्यूशन निकाला है। तो सारी चीज़ें जानने वाले हो आज के वीडियो के अंदर, तो वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखना, तभी आप सारी चीज़ों को अच्छे से समझ पाओगे। और एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस। गाइस, अब हम चलते हैं अपने फर्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ, जहां पे आपको दो चीज़ों का बहुत ही ध्यान रखना है। बताया जा रहा है सबसे पहले आप सभी को अपनी केवाईसी एप्लीकेशन खुद ही चेक करना है और आप सभी को कोई भी ज़रूरत नहीं है वेट करने के लिए कि आपके पास इनविटेशन आया है या स्लॉट खाली है कि नहीं। बहुत सारे केसेस में ऐसा ही हो रहा है कि बहुत सारे पायनियर्स को इनविटेशन नहीं आया या जिसको इनविटेशन आ चुका है उनको स्लॉट्स खाली देखने को नहीं मिल रहे, वो केवाईसी के लिए अप्लाई नहीं कर पा रहे। और सबसे बड़ी चीज़ ओपन मैनेट के लिए आप सभी को ये कंप्लीट करना ज़रूरी है। पहली कंडीशन बताई जा रही है कि जो भी newly created accounts that have not reached thirty days of mining, जिन लोगों ने एज अ अभी शुरू किया है pi network के साथ ज्वाइन करके, उनका 30 दिन अगर कंप्लीट हो चुका है तब वो अप्लाई कर सकते हैं। उससे एक दो दिन भी कम होगा तो आपकी जो मैच्योरिटी पीरियड होता है वो कंप्लीट नहीं है। इसका मतलब ये है कि आप एक महीने बाद अप्लाई करें जो लोग नए ज्वाइन कर रहे हैं pi network को। और दूसरे वो लोग हैं जो सालों से माइनिंग कर रहे हैं या कुछ महीनों से माइनिंग कर रहे हैं और जिनके पास नोटिफिकेशन आ चुका है और बहुत सारे ऐसे हैं जिनके पास नोटिफिकेशन नहीं आया, तो यहाँ पे एक तरीका आप सभी के पास है कि pi ऑफिशियल अकाउंट पर जाके आप एक फॉर्म आता है फीडबैक फॉर्म नाम से, उसको आप फिल कर सकते हो, कैपिटल में भरना पूरा, देन आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। या नोटिफिकेशन आ भी चुका है, स्लॉट्स खाली देखने को नहीं मिल रहा, उस सिचुएशन में भी आपको फॉर्म भरना है, देन आपको pi network की जो कोर टीम है आपको नोटिफिकेशन दे देगी, मैसेज कर देगी। और यहाँ पे बताया जा रहा है a very small proportion of accounts identified by algorithm as highly likely fake accounts that have violations. अभी pi network का जो एल्गोरिदम है वो इन सभी अकाउंट्स पे एज अ फोकस कर रहा है जो अकाउंट्स फेक हैं या जो अकाउंट वायलेशन क्रिएट कर रहे हैं। इस वजह से अभी के टाइम में जितने भी रियल पाइनियर्स हैं उनके भी अकाउंट्स को pi network फेक बता दे रहा है, जबकि बहुत सारे ऐसे अकाउंट हैं जो ऑलरेडी फेक बन चुके हैं और फेक अकाउंट्स ऑटोमेटिकली वो हो जा रहे हैं, क्या कहते हैं, अप्रूव हो जा रहे हैं। क्योंकि जो स्कैमर्स हैं, जो फ्रॉडर लोग हैं, वो लोग इस तरीके से अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर रहे हैं क्योंकि उनका ये एक बहुत बड़ा सिस्टम होता है, बहुत बड़ी एक तरीके से टीम होती है जिस चीज़ पे काम कर रही होती है, ठीक है। और उसके साथ जिस तरीके का अप्रूवल pi network के एल्गोरिदम को चाहिए होता है वो चीज़ें वो क्रिएट करते हैं। फिर भी pi network उसको एज अ पकड़ने की कोशिश करता है कि फेक अकाउंट्स एक भी ना पास होएं। इस वजह से आपके जो रियल अकाउंट है कहीं ना कहीं थोड़ी सी भी गलती दिखती है, चाहे आपके स्पेलिंग में या आपके कोई नेम के अंदर या आपके किसी भी एज अ डॉक्यूमेंटेशन में, तो वहाँ पे वो पकड़ा जाता है। इस वजह से आपका भी अकाउंट रोक दिया जाता है। तो ये कहीं ना कहीं अच्छी बात ये है कि फेक अकाउंट्स को यहाँ पे अप्रूवल नहीं मिलेगा, जो लोग सही तरीके से मेहनत कर रहे हैं उनको राइट अप्रूवल मिलेगा। तो कहीं ना कहीं pi network डिले कर रहा है, जो कि आप सभी की प्रॉब्लम बनती जा रही है। बट यहाँ पे सीन ये है कि आपको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। जैसा कि यहाँ पे लिखा है लेटेस्ट अनाउंसमेंट फ्रॉम निकोलस, जो कि pi network के फाउंडर हैं, उन्होंने बताया है कि हम सभी चीज़ों पे प्रॉपरली काम कर रहे हैं। आप जो भी अपडेट्स हैं उन सभी अपडेट का इजीली फ़ायदा उठा सकते हो और उसके लिए आप सभी को एप्लीकेशन भी अपडेट करना होगा और जो भी अपडेट्स आते रहते हैं pi network के। और जब भी आप डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करो सही तरीके से अपलोड करो, जो डॉक्यूमेंट मांगता है अकाउंट पे आपका सेम नेम होना चाहिए जो आपके डॉक्यूमेंट्स पे नेम है, और उसके साथ फॉर्म को प्रॉपर कैपिटल में भरना है। जिस कंट्री में आप रहते हो वो कंट्री वहाँ पे फिल करनी है, ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर और आप सभी का जो फेसबुक अकाउंट है उन सभी को भी आपको वेरीफाई करके रखना है, ठीक है। ये सारी जो चीज़ें मैंने आपको बताई है, अगर आप सही तरीके से करोगे देन आपका एक बार में अप्रूव हो जाएगा। और ऐसे एक दो केस नहीं है, बहुत सारे केसेस हैं जहाँ पे ये चीज़ें हुई हैं। हम चलते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल अपडेट्स की तरफ। यहाँ पे मैं आप सभी को बहुत सारी चीज़ें बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले अपडेट में यहाँ पे आप देखो किस तरीके से pi network का प्रमोशन हो रहा है। एक जगह पे नहीं, बहुत सारी जगह पे लोग एज अ अमेरिका के अंदर, चाइना के अंदर और भी आउटसाइड कंट्रीज़ के अंदर नॉर्मल रैली निकाल के इसका प्रमोशन कर रहे हैं, जैसा कि इस वाली फुटेज के अंदर आप देख सकते हो। और यहाँ पे बहुत बड़े बड़े सेमिनार कंडक्ट कराए जा रहे हैं pi network के द्वारा, जहाँ पे लाखों की इन्वेस्टमेंट है। और इस वाली फुटेज के अंदर आप सभी को लाइव प्रूफ देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे जितने भी एक्सपर्ट्स हैं वो आके सारी चीज़ों के बारे में एक्सप्लेन करते हैं कि वेब थ्री काम कैसे करता है, pi का जो फ्यूचर है कितना सेफ एंड सिक्योर है, इन सभी चीज़ों पे बात की जाती है। और उसके साथ आप इस वाली फुटेज के अंदर आप देख रहे हो किस तरीके से pi के जो होटल्स हैं या जो और बार्टर सिस्टम है, एक्सचेंजेस हैं, उन सभी के जो सर्विसेज हैं स्टार्ट कर दी गई है बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर। और इस वाली फुटेज के अंदर भी मैं आपको एक बार प्रूफ दिखा देता हूँ, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो किस तरीके से डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर इस चीज़ का प्रमोशन हो रहा है और फूड सर्विसेज मतलब कि सारी चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड की जा रही है जो लोग इस चीज़ को अटेंड करने आ रहे हैं और अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट जो प्रोडक्ट्स हैं उन सभी का एज अ प्रमोशन किया जा रहा है और इतनी बड़ी बड़ी लार्ज स्क्रीन्स पे इसका प्रमोशन किया जा रहा है और एक जगह पे नहीं हो रहा, बहुत सारी जगह पे हो रहा है। अब धीरे धीरे करके इंडिया के अंदर भी आप सभी को इन सभी चीज़ों का प्रमोशन देखने को मिलेगा और अभी पूरे वर्ल्ड में एक लाख से ज़्यादा pi network के स्टोर्स ओपन हो चुके हैं जहां पे 100% पेमेंट को एक्सेप्ट किया जा रहा है। इस फुटेज के अंदर आप देखो, यहाँ पे भी देखो अलग-अलग कंट्रीज़ के डिफरेंट फोटोज़ हैं, सभी को कंबाइन करके एक ही जगह पे दिखाया जा रहा है। इसके अंदर इंडिया भी है, आउटसाइड कंट्रीज़ भी है और भी बहुत सारी जो अलग-अलग कंट्रीज़ हैं उन सभी को यहाँ पे फीचर किया गया है। अब हम चलते हैं दूसरे अपडेट की तरफ जो कि इंपॉर्टेंट अपडेट है। यहाँ पे एक पायनियर है जिन्होंने अपना चौथा ऑर्डर किया है, जिसमें उन्होंने एक टीवी को बुक किया था, जैसा कि आप सभी के बीच में आ चुकी है, एलईडी टीवी है और यहाँ पे इस टाइप का प्रोडक्ट इनको रिसीव हुआ है जो कि एकदम परफेक्ट है और इसकी जो ऑफिशियल पेमेंट है वो pi के एज अ थ्रू की गई है, pi कॉइन के थ्रू की गई है और इंडिया के अंदर भी इसकी सर्विसेज आप सभी को देखने को मिल रही है जो कि एक बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पे आपको एक फुटेज दिख रही होगी जहाँ पे पाई चैन मॉल करके लिखा है, ऑर्डर इन्फॉर्मेशन लिखी है और यहाँ पे एक टीवी बन रखी है जैसा कि आप देख सकते हो। ये कोई फेक चीज़ नहीं है, ऐसी चीज़ें पॉसिबल है। बट मैं आपको ये बता दूं इंडिया के अंदर अभी लिमिटेड लोकेशंस है जहाँ पे ये किया जा रहा है। और एक और सबसे बड़ी बात, हांगकांग के अंदर एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट हो रहा है जहाँ पे बहुत सारी कंट्रीज़ के जो टॉप के एक्सचेंजेस हैं, जो टॉप के क्रिप्टो करेंसीज हैं, वो सारे जो एक्सपर्ट्स लोग हैं वो यहाँ पे आ रहे हैं। जैसा कि इस वाली फुटेज के अंदर भी आप देखोगे हर एक चीज़ के ऊपर बात की जा रही है और इसके अंदर pi network भी एज अ ज्वाइन है। हाँ दोस्तों, इसके अंदर pi network भी ज्वाइन है जो 100 से ज़्यादा प्रोजेक्ट्स के ऊपर बात करेंगे और वेब थ्री जो pi network का टॉप का प्रोजेक्ट है उसको भी यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा कि किस तरीके से ये और ज़्यादा फैले या और ज़्यादा हेल्पफुल आप सभी के लिए बन सकता है। गाइस अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि pi टू डे की बात की जा रही है। यहाँ पे आप सभी देख सकते हो कि मीट एंड ग्रीट करके चीज़ होने वाली है जहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग जो शॉपिंग ई कॉमर्स वेबसाइट है, जो क्रिप्टो करेंसीज है, जो पॉपुलर है, जैसे कि अली एक्सप्रेस, ईबे और उसके साथ और भी बहुत सारी है जैसा कि आप सभी के स्क्रीन के ऊपर है। और इनका जो ये इवेंट होने जा रहा है 24 जून को होने जा रहा है 2023 के अंदर और इसके अंदर बहुत ज़्यादा खर्चा किया जा रहा है, जैसा कि आप सभी इस वाली फुटेज के हिसाब से सब चीज़ें समझ सकते हो। मतलब कि pi network अब पूरे वर्ल्ड के अंदर हर एक कंपनी के साथ, हर एक एमएनसी के साथ, हर एक ई कॉमर्स बिजनेस के साथ मिलकर काम करने जा रहा है और इस चीज़ का ऑफिशियल कंफर्मेशन आप सभी के बीच में आ चुका है। जैसा कि आपने यहाँ पे देखा प्रॉपर इन्होंने डेट भी क्लियर की है और उस दिन यहाँ पे संडे रखा गया है, मतलब कि संडे के दिन इस डेट को फिक्स किया गया है जिससे कि सारे लोग इस चीज़ को अटेंड कर पाएँ। ये ऑफलाइन होने जाएगा और उसके साथ यहाँ पे ऑनलाइन भी किया जाएगा, जो अलग अलग कंट्री के लोग हैं वो भी इजीली आके इसको अटेंड कर सकते हैं। दोस्तों अब हम बात करने जा रहे हैं जिस चीज़ का आप सभी को इंतजार था कि pi network as a listed होने जा रहा है BINANCE के साथ। जैसा कि यहाँ पे ऑफिशियल अपडेट आ चुका है, जो कि एक बहुत बड़ा इवेंट होने जा रहा है हांगकांग के अंदर, जो मैंने आप सभी को स्टार्टिंग में बताया था वीडियो के कि बहुत बड़ा एज अ इवेंट होगा। और इस इवेंट के अंदर जो एज अ फाउंडर और सीईओ हैं एज अ BINANCE के, वो भी आप सभी को यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और ये वेरीफाइड अकाउंट्स मैं इनका ओपन कर चुका हूँ, जैसा कि आप देख सकते हो 8.3 मिलियन के आसपास फैन फॉलोइंग है और ये वेरीफाइड अकाउंट से यहाँ पे बताया जा रहा है, ठीक है। और जो BINANCE का वेरीफाइड अकाउंट है उस पर 10.3 मिलियन के आसपास फैन फॉलोइंग है। तो आप चीज़ें एक चीज़ समझो कि pi network जो है वो भी इस इवेंट के अंदर जाने जा रहा है, BINANCE भी इस इवेंट के अंदर जाएगा। और यहाँ पे मैं आपको पहले एक्सप्लेन करता हूँ, don't miss C S Binance fireside chat as this upcoming Hong Kong web three festival where he will join virtually to discuss CeFi asset securities mass adoption and much more. Pi network के बारे में या किसी भी क्रिप्टो करेंसी के बारे में यहाँ पे ये बात करेंगे और उसका एक कोई स्पेशल टारगेट नहीं करेंगे, बट ये उन चीज़ों के बारे में बात बताएंगे कि किस तरीके से एज अ एसेट सिक्योरिटी, किस तरीके से मास एडॉप्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इन सभी चीज़ों पे मैं फोकस करता हूँ और मैं ये सारी चीज़ों को अडॉप्ट करूँगा जिसके अंदर ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगी, ठीक है। यहाँ पे ये क्लियर हुआ। और ये आपको अप्रैल 12 को मतलब कल देखने को मिलेगा नौ बज के चालीस मिनट के आसपास। और मैं अब आपको एक और चीज़ दिखाने जा रहा हूँ जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों ये वीडियो आप सभी के बीच में ओपन हो चुकी है, जहाँ पे BINANCE के एज अ फाउंडर सीईओ आ चुके हैं। यहाँ पे बात कर रहे हैं सस्टेनेबिलिटी इन क्रिप्टो करेंसी के बारे में, जो कि किस तरीके से फ्यूचर में हम देखने वाले हैं। ये किस चीज़ पे फोकस करते हैं कि बहुत सारी अभी मार्केट के अंदर एज अ एसेट्स हैं जो कि एक लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए रहती हैं, उसके बाद वो गायब हो जाती हैं, कोई ना कोई उसका एज अ अलग अलग सिचुएशन या अलग अलग केसेस होते हैं। बट यहाँ पे बात कर रहे हैं मेजॉरिटी सिटीज़ की, जो कि अभी के टाइम में pi network के साथ या अदर क्रिप्टो करेंसीज के साथ इन्वॉल्व हो चुकी है, जो कि कहीं ना कहीं फ्यूचर में आने वाली जो भी चीज़ें हैं उन सभी के हिसाब से ये काम करेंगी। और सबसे बड़ा जो गेम चेंजर था वो बिटकॉइन था, जैसा कि यहाँ पे साफ-साफ लिखा गया है। और बिटकॉइन की वजह से अभी के टाइम में सभी लोग एक स्ट्रांगली बिलीव करते हैं क्रिप्टो करेंसी के ऊपर, डिसेंट्रलाइज नेटवर्क के ऊपर। और पूरी जो दुनिया है अब इन्वेस्टमेंट जो है क्रिप्टो करेंसीज के अंदर करती है, क्योंकि यहाँ पे इनको बहुत ज़्यादा फ्यूचर देखने को मिलता है। और उसको साथ यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आपको रिस्क देखने को लिए नहीं मिलता, यहाँ पे आपको रिस्क भी देखने के लिए मिलता है, क्योंकि अगर आप हायर प्रॉफिट की तरफ जाओगे तो आपको रिस्क भी बियर करना पड़ेगा। बट यहाँ पे ये चीज़ सबसे बेस्ट है कि आप यहाँ पे सेफली खेल सकते हो और सेफली खेलने के साथ ही आप एक अच्छा अमाउंट क्रिएट कर सकते हो, जो बिटकॉइन ने एज अ रिजल्ट अपना दिया था। और जिस टाइम पे बिटकॉइन आया था उस टाइम पे किसी ने भी इसकी कदर नहीं की थी और आज की डेट में आप सभी जानते हो जिसके पास दो से पाँच ही बिटकॉइन होंगे वो अब भी के टाइम में करोड़पति होगा। और उसके साथ यहाँ पे बताया जा रहा है it's far more efficient और उसके साथ बताया जा रहा है कि अभी ये बिगिनिंग है और जो भी चीज़ें मतलब कि जो भी चीज़ें, जो भी क्रिप्टो करेंसीज अलग अलग ब्लॉकचेन पे, मेटावर्स पे, एनएफटीज़ पे, इन सभी टेक्नोलॉजीज़ पे काम करेगी, उन सभी चीज़ों पे एज अ BINANCE के जो सीईओ हैं वो पैसा लगाएंगे। और भी जो अलग अलग कंपनीज़ हैं या अलग अलग जो भी क्रिप्टो करेंसीज अभी मार्केट के अंदर आ रही है, जैसा कि आप सभी को पता है ये हांगकांग का सबसे बड़ा वेब थ्री का इवेंट होने जा रहा है और pi network इसमें एक बहुत अच्छी पोजीशन लाएगा, क्योंकि आप सभी को पता है pi network अभी के टाइम में हर एक मतलब कि जो सीईओ हैं बड़े-बड़े उन सभी की नज़र में आ चुका है, क्योंकि इसके पास एक बहुत बड़ा यूज़र बेस है। तो कहीं ना कहीं इस वाले इवेंट के अंदर pi network का भी इसके अंदर इंटरेक्शन होगा, तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे कोलैबोरेशन या पार्टनरशिप भी देखने को मिल सकती है। उसका सिर्फ और सिर्फ एक ही कारण है, क्योंकि pi network का जो भी आउटपुट है अगर इनको पसंद आता है तो ये उसको अडॉप्ट कर सकते हैं, जैसा कि इन्होंने वीडियो के थ्रू भी बताया है और उसके साथ इन्होंने प्रॉपर आर्टिकल में भी बताया है। तो कहीं ना कहीं आप चीज़ समझ सकते हो कि pi network किस तरीके से काम कर रहा है और pi network इन सभी चीज़ों के अंदर बिल्कुल भी फेल नहीं हो सकता, क्योंकि आप सभी के पास 2023 के रिजल्ट आ चुके हैं। जैसा कि ब्लॉकचेन के अंदर टॉप फाइव के अंदर एज अ BINANCE के नीचे था एज अ pi, और टॉप टेन के अंदर क्रिप्टो करेंसीज के अंदर भी टॉप सेवन टॉप फाइव के अंदर एज अ LISTING के अंदर रहता ही रहता है। तो कहीं ना कहीं pi ने अपनी एक बहुत अच्छी मुकाम बना रखा है। और बात की जाए LISTING के बारे में तो ये फ्यूचर में आना पॉसिबल होगा, वो भी हंड्रेड परसेंट होगा, क्योंकि pi का जो कम्युनिटी है, pi के पास जितने सारे नंबर है, करोड़ों में पाइनियर्स हैं, तो ये हर एक क्रिप्टो करेंसी, हर एक एक्सचेंज चाहेगा इसके साथ मिलके काम करना। I hope दोस्तों ये आपको एक डीप मैसेज था जो समझ में आया होगा मैं क्या कहना चाहता हूँ, और ये आर्टिकल और वीडियो दोनों को कंबाइन करके इस चीज़ को मैंने आप सभी को बताया है। आपको अगर समझ में आया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ गाइस एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना। आज के लिए इतना ही, मिलता है नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।